नमस्कार दोस्तों, physical education era में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। और यह जो वीडियो मैं लेकर आया हूँ, बहुत ही इम्पॉर्टेंट वीडियो है आपके एग्ज़ाम पॉइंट ऑफ व्यू से, चाहे वो किसी चीज़ का भी एग्ज़ाम हो, जैसे NET, physical education, K V S, N V S, U P T G T, P G T. तो जो बेसिकली UP TGT का सिलेबस है उसमें उसमें एक टॉपिक दी है कि effect of exercise on cardiovascular system. तो उसी के बारे में मैं exercise का क्या प्रभाव हमारे circulatory system, कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम पे पड़ता है, चाहे आप circulatory system कह सकते हैं या कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। इसमें इसको एक्सप्लेन करने से पहले, मैं बताने से पहले बता दूँ कि आपको यह वीडियो बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होगी और इस वीडियो को गौर से ध्यान से देखिएगा, समझने की कोशिश करिएगा, क्योंकि बहुत अच्छे अच्छे टर्म्स मिलने वाले हैं और अच्छा नॉलेज इस वीडियो से आप लोग को गेन होगा। तो इसमें दो शब्द दिया है, कार्डियो और वैस्कुलर। कार्डियो मतलब होता है हार्ट, कार्डियो का मतलब हार्ट होता है, वैस्कुलर का मतलब कि जो वेसल्स हैं, जो रक्त नलिकाएं हैं। तो जब दो चीज़ों से मिलकर बना है, कार्डियो हार्ट और वेसल्स नलिकाओं से जो मिलकर बना है उसको बोलते हैं कार्डियो, और पूरे इस सिस्टम को बोलते हैं तंत्र, यानी कि पूरे कार्डियो हार्ट और वेसल से जो मिलकर बना है उसको बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम, यानी कि हृदय और नलियों से मिलकर जो बना है उसको बोलते हैं कार्डियोवैस्कुलर सिस्टम। तो जब हम exercise करते हैं, कोई भी exercise करते हैं, तो हमारे शरीर पे दो तरह के प्रभाव पड़ते हैं। पहला एक शॉर्ट टर्म इफेक्ट, यानी कि कम समय के लिए एक इफेक्ट पड़ता है, और एक लॉन्ग टर्म इफेक्ट पड़ता है लंबे समय के लिए। तो जब हम exercise स्टार्ट करते हैं तो उस समय जो इफेक्ट पड़ता है वो शॉर्ट टर्म के लिए पड़ता है, उसके बाद धीरे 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 अडाप्टेशन होता है तो लॉन्ग टर्म के लिए इफेक्ट पड़ना शुरू हो जाता है। तो आइए देखते हैं कि exercise का कार्डियोवैस्कुलर हार्ट और वेसल्स पे क्या प्रभाव पड़ता है, इसको देखना है। तो पहला प्रभाव क्या है कि जब हम exercise करते हैं तो क्या प्रभाव पड़ता है, इफेक्ट ऑन ब्लड फ्लो, यानी कि जो हमारे शरीर में ब्लड का फ्लो हो रहा है उस पर प्रभाव पड़ता है। पहला प्रभाव उस पर पड़ता है। इसका कोई सीक्वेंस नहीं है कि पहले ये होगा पहले वो होगा, तो मैं एक सीक्वेंस में बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि exercise का इफेक्ट ब्लड फ्लो पे पड़ता है। ब्लड फ्लो का मतलब कि शरीर में ब्लड का संचार, खून का संचार। तो कैसे पड़ता है, एक कॉलम बन गया है, कॉलम।
तो ये जो वीडियो में ब्लॉक दिख रहा है, ब्लड सप्लाई टू आर्गन्स, यानी कि जो हमारे शरीर में आर्गन्स हैं, अंग हैं, उनको ब्लड सप्लाई रेस्ट के समय कितना सप्लाई होता है, और जब हम तेज मतलब कि कोई कठोर एक्सरसाइज करते हैं, एक्सट्रीम एक्सरसाइज करते हैं, तो उस समय कितना सप्लाई होता है, ये डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है। और ये कई बुकों का प्रेफरेंस लेके एक जगह आप लोग को समायोजन करके मिला है। तो आप लोग गौर से देखिएगा कि डाइजेस्टिव ट्रैक जब ब्लड फ्लो होता है एक्सरसाइज के समय, शॉर्ट टर्म फ्लो होता है, तो डाइजेस्टिव ट्रैक में यानी कि जब हमारी शरीर रेस्ट में होती है तो 20 से 25 परसेंट, यानी टोटल ब्लड जो हमारे शरीर में 5 से 6 लीटर होता है उसका 20 से 25 परसेंट डाइजेस्टिव ट्रैक जो हमारे पाचन नलिकाएँ हैं, पाचन तंत्र है, उसमें जाता है रेस्ट के समय। और जब एक्सरसाइज करते हैं, एक्सरसाइज जैसे ही कठोर एक्सरसाइज स्टार्ट करते हैं तो पूरे ब्लड का 4 से 5 परसेंट हमारे डाइजेस्टिव ट्रैक में ब्लड फ्लो होता है। तो ये प्रभाव पड़ता है एक्सरसाइज के समय और एक्सरसाइज के पहले यानी रेस्ट के समय। फिर कार्डियक मसल, शरीर में जो कार्डियक हार्ट की जो मसल होती है, कार्डियक मसल्स, उसमें रेस्ट के समय 4 से 5 परसेंट ब्लड फ्लो होता है और एक्सट्रीम एक्सरसाइज के समय भी 4 से 5 परसेंट ब्लड फ्लो होता है। देखिए कांस्टेंट है, यानी कि घटता बढ़ता नहीं है। कार्डियक मसल्स में जब हम रेस्ट करते हैं तभी भी 4 से 5 परसेंट और जब एक्सरसाइज करते हैं तभी भी 4 से 5 परसेंट। अब ध्यान दीजिए किडनी, किडनी का काम होता है कि फिल्टर करना, ब्लड को फिल्टर करना। तो यानी कि जब हम रेस्ट में रहते हैं तो 20 परसेंट ब्लड यूज होता है, 20 परसेंट ब्लड फ्लो होता है, और जब एक्सरसाइज करते हैं तो 3 से 4 परसेंट ब्लड फ्लो होता है, यानी कि उस समय उसका काम कम हो जाता है किडनी का। उसके बाद बोन, बोन में रेस्ट के समय 3 से 5 परसेंट ब्लड फ्लो होता है और जब हम एक्सरसाइज, एक्सट्रीम एक्सरसाइज, कठोर एक्सरसाइज करते हैं तो 0.4 से 1 परसेंट ब्लड बोन में फ्लो होता है। उसके बाद ब्रेन में, ब्रेन में जब रेस्ट रहते हैं, रेस्ट के समय 15 परसेंट और जब एक्सरसाइज करते हैं तो 3 से 4 परसेंट ब्लड फ्लो होता है। स्किन, स्किन में रेस्ट के समय 4 से 5 परसेंट और जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो उस एरिया और टेम्परेचर मेंटेन करने के लिए ब्लड का फ्लो बढ़ता है, तो इसलिए 6 से 20 परसेंट पाया जाता है। और स्केलेटन मसल, सबसे ज़्यादा वर्किंग मसल, स्केलेटन मसल मतलब जो कंकालीय पेशी हैं, जो बोन से अटैच हैं, उसको बोलते हैं स्केलेटन मसल।
तो स्केलेटल मसल में रेस्ट के समय पूरे ब्लड का 15 से 20 परसेंट ब्लड फ्लो होता है और जब exercise करते हैं तो पैंसठ से पचासी परसेंट। तो क्वेश्चन पूछता है कि जब exercise करते हैं तो उस समय स्केलेटन मसल्स में कितने परसेंट ब्लड फ्लो करता है? तो 65 टू 85 परसेंट ब्लड फ्लो करता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा इसका। और ये कई बुक का एक लिया गया एक समरी है, ब्रीफ है, सारांश है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत केयरफुली देखिएगा। अब देखिए दूसरा इफेक्ट क्या पड़ता है exercise का, दूसरा इफेक्ट क्या पड़ता है, यानी कि दूसरा है विस्कोसिटी ऑफ ब्लड। विस्कोसिटी का मतलब होता है कि विस्कोसिटी का मतलब कि उसमें सांद्रता, सांद्रता में गाढ़ापन, गाढ़ापन कितना होता है। तो कहा है कि देखिए जो ब्लड की विस्कोसिटी होती है, पतलापन, पतलापन जो होता है पानी से, पानी से टू टू फाइव टाइम पतला होता है, यानी कि दो से पाँच बार टाइम वो पतला होता है, विस्कोसिटी ऑफ ब्लड। और जब athlete performance activity the thickness, जब कोई एथलीट परफॉर्मेंस करने लगता है, फिजिकल एक्टिविटी को करने लगता है, तो उस समय ब्लड जो होता है वो पतला होना शुरू हो जाता है और उसकी मोटाई कम होना शुरू हो जाती है। जब exercise करता है तो जितना गाढ़ा होता है उससे ज़्यादा पतला होना शुरू हो जाता है और उसका जो फ्लो होता है रक्त नालिकाओं में फास्ट होने शुरू हो जाता है। तो ये शॉर्ट टर्म इफेक्ट पड़ता है। इसीलिए कहते हैं कि आप जितनी अच्छी exercise करेंगे, exercise करते रहें तो आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल, जो ब्लड का गाढ़ापन है, वो कम होगा और आपकी जो ब्लड वेसल्स हैं वो सही से फंक्शन करेंगी, कहीं ब्लॉकेज नहीं होगा, कहीं अटैक की शिकायत नहीं होगी। तो exercise आपके circulatory system के लिए बहुत बेनिफिशियल है। दूसरा है कि इसी में dilation of vessels, dilation of vessels, vessels का मतलब होता है रक्त नलिकाएँ, डायलेशन का मतलब होता है फैलना। यानी कि जब हमारे शरीर का बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है तो जैसे ही बॉडी टेम्परेचर बढ़ता है तो उस समय जो शरीर में रक्त नलिकाएँ हैं, मान लीजिए इतनी सक्रिय हैं, तो रक्त नलिकाओं का जो साइज है वो बढ़ने लगता है, यानी फैलने लगती हैं। तो टेम्परेचर बढ़ने के कारण शरीर की रक्त नलिकाएँ फैलने लगती है। और ये कौन सा इफेक्ट पड़ता है? शॉर्ट टर्म इफेक्ट पड़ता है exercise का, तो रक्त नलिकाएँ फैलने लगती हैं। थर्ड है कि स्ट्रोक वॉल्यूम, स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है कि आप सीधे सीधे समझिए कि स्ट्रोक वॉल्यूम क्या होता है कि जो हार्ट का लेफ्ट वाला वेंट्रिकल पार्ट है, हार्ट का जो लेफ्ट वाला वेंट्रिकल पार्ट है, एक बीट में जो ब्लड बाहर करता है, पर बीट में जो बाहर करता है ब्लड, उसी को बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। देखिए कहा है कि the amount of blood exerted by left ventricle in one beat, यानी कि जो ब्लड की मात्रा होती है एक बीट में लेफ्ट वेंट्रिकल के द्वारा जो जितना अमाउंट ब्लड बाहर निकलता है उसको बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। और अप्रॉक्सीमेटली एक बीट में, यानी लगभग एक बीट में सत्तर एम एल ब्लड रेस्ट के समय बाहर करता है वेंट्रिकल, तो इसको बोलते हैं स्ट्रोक वॉल्यूम। इस पे भी इफेक्ट पड़ता है शॉर्ट टर्म। उसके बाद फोर्थ है कि कार्डियक आउटपुट। कार्डियक आउटपुट क्या होता है कि stroke volume into heart rate, यानी कि एक बीट में जितना ब्लड पंप किया और एक मिनट में जितना हमारा हार्ट बीट किया, यानी कि एक मिनट में मानते हैं 72 टाइम हमारा हार्ट बीट करता है और एक स्ट्रोक में 70 एम एल ब्लड पंप करता है। तो आप जब मल्टीप्लाई करेंगे तो नियर अबाउट पाँच लीटर शरीर में एक मिनट में ब्लड पंप होता है। एक लीटर, पाँच लीटर ब्लड एक मिनट में पंप हो जाता है। तो ये तो है रेस्ट के समय कि रेस्ट के समय इस कार्डियक आउटपुट जो होता है लगभग पाँच लीटर होता है। लेकिन ड्यूरिंग exercise, ड्यूरिंग exercise जब हम exercise करते हैं तो माना गया है कि हमारा हार्ट रेट 200 बार हो जाता है, 200 बार। तो 200 बार हार्ट रेट हो गया और 200 एम एल एक वर्ल्ड क्लास के एथलीट का 200 एम एल लेफ्ट वेंट्रिकल एक बीट में जब पंप करता है तो जब मल्टीप्लाई करते हैं तो लगभग एक मिनट में 40 लीटर वो ब्लड पंप कर देता है। और ये किसका होता है? वर्ल्ड क्लास एथलीट, जो विश्व स्तरीय एथलीट हैं उनका 40 लीटर एक मिनट में पंप करता है, क्योंकि उनका स्ट्रोक वॉल्यूम जो 70 एम एल से है वो पर बीट में 200 एम एल हो जाता है और जो बहत्तर बीट है एक मिनट में वो 200 बार मानी जाती है, तो इसलिए 40 लीटर एक मिनट में ब्लड पंप कर देता है। नेक्स्ट है कि हार्ट रेट। अब हार्ट रेट कहा है कि हार्ट रेट जो होता है वो नॉर्मली रेस्ट के समय 72 टाइम होता है, नॉर्मली रेस्ट के 72 टाइम होता है। लेकिन जैसे ही एरोबिक से एनारोबिक यानी कोई भी exercise करते हैं तो 120 180 प्लस माना जाता है, यानी कि वह बढ़ता जाता है। तो ये शॉर्ट टर्म इफेक्ट देखा गया exercise का circulatory system पे कि जब हम exercise करते हैं तो बहत्तर जो सेवेंटी टू टाइम जो ब्लड हार्ट रेट होता है वो 180 प्लस भी हो चला जाता है। तो ये शॉर्ट टर्म इफ़ेक्ट हो गया। उसके बाद सिक्स है कि सिक्स में है टेम्परेचर ऑफ ब्लड। ब्लड का टेम्परेचर भी होता है कि कितने पे वो नॉर्मल रहता है, यानी कि नॉर्मली जो ब्लड का टेम्परेचर होता है थर्टी एट सेल्सियस होता है, and thirty eight degree Celsius normal होता है, अड़तीस डिग्री सेल्सियस होता है। लेकिन जब एक्सरसाइज, कोई हार्ड एक्सरसाइज, स्ट्रेनस एक्सरसाइज जब हम करते हैं तो उस समय एक से तीन डिग्री सेल्सियस इंक्रीज हो जाता है, यानी कि अगर अड़तीस है तो उनतालीस भी हो जाएगा, फोर्टी वन भी हो जाएगा, तो यानी कि एक से तीन डिग्री तक बढ़ जाता है नॉर्मली। यानी कि ये सारे जो मैं बता रहा हूँ, जो टॉपिक हेडिंग बता रहा हूँ, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है और हर जगह ये काम आने वाली है। तो इसलिए मेरी वीडियो को केयरफुली देखिएगा और इसको कहीं हो सके तो पॉज करके नोट कर लीजिएगा। यानी कि एक्सरसाइज के समय ब्लड का टेम्परेचर भी इंक्रीज होता है, थर्टी एट होता है नॉर्मल, लेकिन जब हम स्ट्रेनस एक्सरसाइज करते हैं, कठोर एक्सरसाइज करते हैं, तो उस समय एक से तीन डिग्री बढ़ जाता है। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में इसके लॉन्ग टर्म इफेक्ट को बारे में डिस्कस करूंगा और बहुत अच्छे से डिस्कस करूंगा कि लॉन्ग टर्म इफेक्ट क्या पड़ते हैं एक्सरसाइज का। तो इस वीडियो में इतना ही, नेक्स्ट वीडियो मैं इसके बाद डाल दूंगा। Thanks for watching my video.